हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana Board Class 9 और सब्जेक्ट है आपका सोशल साइंस। इसका जो है हम सैंपल पेपर करने वाले हैं, प्रैक्टिस पेपर 2023-24 के सेशन के लिए। चलो शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपको बाकी सब्जेक्ट के भी प्रैक्टिस पेपर की वीडियोस देखनी है या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन final exam के लिए उनकी वीडियोस देखनी है, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट के लिंक मिल जाएंगे, वहां से देख लेना। और अगर आपको ये पेपर वगैरह डाउनलोड करने हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिखे हुए चाहिए, ओल्ड क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने हैं, तो एक ही वेबसाइट पे मिलेंगे, CCL Chapter dot com. Google पर जाकर सर्च कर लेना, इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे। इस वेबसाइट पे जाने का और सारा तरीका जो है कैसे कहाँ मिलेंगे तो उसको हम लास्ट में डिस्कस कर देंगे, ठीक है, ताकि आपको दिक्कत ना हो इन चीज़ों को करने में भी। अब शुरू करते हैं पेपर को। जो हमारा सब्जेक्ट है वो है सोशल साइंस यानी सामाजिक विज्ञान। 3 घंटे का आपका पेपर होगा, 80 नंबर का पेपर आएगा, जिसके अंदर आपके जो है 4 सब्जेक्ट हैं, हिस्ट्री, पॉलिटिकल, जियोग्राफी और इकोनॉमिक्स। इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल और अर्थशास्त्र, ठीक है। दोनों को समझा दूंगा मैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, दोनों मीडियम के लिए यही वीडियो आपकी हेल्पफुल रहेगी, ठीक है। चलो अब शुरू करते हैं क्वेश्चन को। देखो आपके जो है सेक्शंस बने हुए हैं। पहले जो पेपर आते थे, पहले यानी कि 2022 में आए, 2023 के मार्च में आए, या फिर 21 में, 20 में जब भी आए, तो उस टाइम पे सेक्शन जो है बुक के हिसाब से बनते थे। यानी कि हिस्ट्री के लिए एक सेक्शन बना दिया, हिस्ट्री में उसमें MCQs, long question, short question ऐसे कर दिए। उसके बाद जियोग्राफी का एक सेक्शन बना दिया, जो है पॉलिटिकल का एक सेक्शन बना दिया, इकोनॉमिक्स का एक सेक्शन बना दिया। अब की बार ऐसा नहीं है, अब की बार पेपर को पूरा बदल दिया गया है, डिज़ाइन को बदल दिया गया है। आपको पहले मिलेंगे 20 एमसीक्यूज, 20 क्या मिलेंगे एमसीक्यूज, उसके बाद में शॉर्ट क्वेश्चन, आपको खुद ही पता लगाना है कौन सी किताब से क्या दे दिया, वो इनकी मर्जी है, ठीक है। वैसे मैं बता दूंगा हिंट के तौर पे कि कौन सी बुक का ये, तो दिक्कत नहीं होगी। चलो क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। वर्ल्ड रिलीजियस कॉन्फ्रेंस यानी विश्व धर्म सम्मेलन was held in Chicago city of America on, Chicago शहर में हुआ था। कहाँ कब हुआ था, मतलब डेट पूछी जा रही है हमसे, तो वो डेट थी 11 सितंबर। और 11 सितंबर कौन सी है, ये वाली 1893। देखो पूरी डेट याद कर लो या कुछ भी तरीके से याद कर लो, बट आपको आइडिया रहना चाहिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ए ऑप्शन इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The founder of Indian National Congress was, Indian National Congress भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने करी थी, तो वो थे ए ओ ह्यूम। ए ओ ह्यूम कहाँ गया, ये रहा ए ओ ह्यूम। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। द कूका और Namdhari movement was active in, कहाँ पर थी ये जो मूवमेंट थी ना, नामधारी मूवमेंट कह लो या कूका आंदोलन। देखो ये एक ही चीज़ थी, नामधारी भी कहा गया कई जगह पर उसको, कई बार उसको कूका, क्योंकि कूका लोगों ने शुरू करी थी उस मूवमेंट को, तो वो कहाँ पर हुई थी, वो हुई थी पंजाब में।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Revolt of Indian National levy navy occurred in, जो विद्रोह था इंडियन नेशनल नेवी यानी भारतीय नौसेना ने विद्रोह कर दिया था जब वो हुआ था ना, नेताजी ने जो है आर्मी भेज दी थी, उस समय अंग्रेज डरे हुए थे, युद्ध का माहौल था, और उसी टाइम पे भारतीय सेना ने, जो अंग्रेजों की सेना थी एक्चुअल में, भारतीय लोग थे जिसमें, तो उन्होंने भी विद्रोह कर दिया, जिसकी वजह से अंग्रेज जो है सरेंडर कर गए थे। अब ये जो नौसेना का आंदोलन था ये कब हुआ था वो हमसे पूछा जा रहा है। तो ये हुआ था हमारा 1946 में, ठीक है, सी ऑप्शन हमारा सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेताजी, ये जितने क्वेश्चन अभी तक आ रहे हैं ना सारे हिस्ट्री के क्वेश्चन है, इतिहास वाले। Netaji Subhash Chandra Bose came to Satroad village of Hisar in, Netaji Subhash Chandra Bose Satroad गांव में आए थे, कब आए थे वो हमसे पूछ रहे हैं। तो वो कब आए थे? 1938 में, 1938 ईस्वी में आए थे। Who published the newspaper Jat Gazette, तो ये जो न्यूज़पेपर था इसको किसने पब्लिश किया था? इसको किया था चौधरी छोटू राम ने। कहाँ है ऑप्शन? ये रहा, सी ऑप्शन ही, मतलब क्या सोच के बना रखा है यार इन्होंने, सब में ऑप्शन सी ही आ रहा है, कमाल की बात है। चलो कोई ना, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। China famine of fill in the blank was the worst recorded famine in the world history, यानी कि चीन में खालिस्तान के दौरान पड़ा अकाल विश्व इतिहास का अब तक का सबसे भयानक अकाल था। तो वो कौन से टाइम में हुआ था वो हमसे पूछ रहे हैं। वो हुआ था 1958 से 1961 के बीच में हुआ था। ये जो है आपका ये हाँ पॉलिटिकल से है ये वाला क्वेश्चन, अकाल वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है हमारा, in the in our democracy final decision making power must rest with, किसके साथ होती है? यानी कि लोकतंत्र में अंतिम निर्णय लेने की शक्ति होती है, किसके पास होती है? दोज इलेक्टेड बाय पीपल, जिनको लोगों ने चुना हुआ है, those who are not elected, जिनको चुना हुआ नहीं है, एक्सटर्नल पावर, या फिर ऑल ऑफ these. तो किसके पास होती है? जिसको लोगों ने चुना हुआ है, लोगों द्वारा चुने गए प्रतिनिधि के पास सारी ताकतें होती हैं फाइनल डिसीजन की। यानी कि नेताओं के पास तो होती है, नेताओं नेता कहाँ से आए? लोगों के द्वारा चुन कर आए हुए हैं। When was the universal adult franchise granted in India, यानी कि सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यानी वोट देने का अधिकार जो है किस वर्ष प्रदान किया गया? तो ये कब प्रदान किया गया था? ये 1950 में आया था, जब भारत आज़ाद हो गया था और इलेक्शन होने वाले थे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who among the following is a part of the political executive, तो इनमें से कौन सा जो है पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव यानी राजनैतिक कार्यपालिका का हिस्सा है? तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है, home minister, secretary of minister of home affair या डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। तो कौन है यहाँ पे? वो है होम मिनिस्टर, सी ऑप्शन हमारा सही रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है the constitution of fill in the blank is longest written constitution, सबसे बड़ा लिखा हुआ संविधान किस देश का है?
हमारे अलावा ये काम कोई नहीं कर सकता, भारत वाले ही है वो। चलो नेक्स्ट देखते हैं, भारत है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who appoints the chief election commissioner of India? Chief election commission यानी कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो कौन करता है उसकी नियुक्ति? वो करता है भारत का राष्ट्रपति, president of India. Next question है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. अब यहाँ पे फॉलोइंग स्टेटमेंट है ए और बी, इन स्टेटमेंट को देखना है और उसके बाद हमको डिसीजन लेना है। In Saudi Arabia women do not have the right to vote till 2015, यानी कि ये कह रहे हैं कि 2015 में सऊदी अरब के में जो महिलाएं थी उनको अधिक वोट देने का अधिकार नहीं था। ये बात इनकी सही है? हाँ सही है। बी ऑप्शन देखते हैं, बी पॉइंट देखते हैं इनका। In Fiji the electoral system in such that the vote of an indigenous Fiji has more value than that of Indian Fijians. तो क्या ये बात सही है? हाँ ये भी बात सही है इनकी। तो ये दोनों बात सही है, तो उस केस में हम देखते हैं कौन सा क्या है, both A and B are true. ठीक है, ए ऑप्शन हमारा सही रहेगा। यानी हिंदी में भी पढ़ा देता हूँ। 2015 तक सऊदी अरब में औरतों को मत देने का अधिकार नहीं था। ठीक है, फिजी की चुनाव प्रणाली में वहां के मूल वासियों के वोट का महत्व भारतीय मूल के फिजी नागरिकों के वोट से ज़्यादा होता है। तो यह बात भी इनकी सही है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो आएंगे हमारे जियोग्राफी से। अभी तक बीच में जो क्वेश्चन आए थे वो आए थे पॉलिटिकल के। ठीक है, अब जियोग्राफी के देखते हैं, भूगोल के। Wild life protection act was implemented in, यानी भारतीय जीव सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? ये हुआ था 1972 में। ऑप्शन देखते हैं किधर है, ये रहा बी ऑप्शन हमारा सही है। The river flows through rift valley is, तो जो नदी है रिफ्ट वैली के थ्रू बहती है, यानी कि भ्रंश घाटी में से बहने वाली नदी कौन सी है इनमें से? तो वो है Tapi river, Tapi. Which state has highest population density in India? तो इनमें से कौन सा स्टेट है जिसमें सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी है? वो है यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से देखना है, ठीक है ना। वैसे तो अगर और भी ऑप्शन आते ऑप्शन से वैरी कर सकता था ये क्वेश्चन, तो फिलहाल इन ऑप्शन के हिसाब से क्या है, बिहार। बिहार में ज़्यादा पब्लिक है बाकियों के कंपैरेटिवली। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Physical capital includes, physical capital ये जो है इकोनॉमिक्स का हमारा इकोनॉमिक वाला पोर्शन आ गया। इसमें जो है पूछ रहे हैं फिजिकल कैपिटल में क्या क्या होता है, भौतिक पूंजी में tools, building, machine, all of these. तो क्या है, all of these. Farming is a type of, farming जो है यानी कृषि एक प्रकार की खालिस्तान क्रिया, यानी कि प्राइमरी है, tertiary, secondary, none of these. तो कौन सी एक्टिविटी है ये? प्राइमरी एक्टिविटी है, प्राथमिक क्रिया है। सबसे आसान क्वेश्चन है ये तो, है ना। Green revolution is associated with, जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है, हरित क्रांति है, वो किससे संबंधित है? हायर यील्ड यानी अधिक उत्पादन से, Depletion of water table यानी कि भूमिगत जल का गिरता स्तर पर, ए और बी दोनों या कोई नहीं। तो किस पर संबंधित है ये? दोनों पर संबंधित है। ये जो ग्रीन रिवॉल्यूशन आया था, इसमें काफ़ी सारे सुधार किए गए थे, लेकिन फिर आखिर में बैंड ही बज गई। चलो कोई ना, हो जाता है। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना वाज लॉन्च्ड इन, ये जो योजना है पीएमजीवाई प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, ये किस वर्ष में लॉन्च की गई थी? तो ये किस वर्ष में लॉन्च हुई थी? ये हुई थी 2000 में, एग्जैक्ट जीरो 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 में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी हमारे पास आ चुके हैं थोड़े बड़े क्वेश्चन, यानी कि सेक्शन बी। सेक्शन ए में आपने देख लिया इस तरीके से क्वेश्चन आएंगे। पिछले ईयर्स के अगर आप पेपर देखोगे तो उनमें ऐसे क्वेश्चन नहीं थे जैसे अब की बार ये अलग अलग मतलब सेक्शनों को सारे को भसड़ मचा दी है। आपको अंदाज़ा लगाना पड़ेगा पहले तो कि कौन सी किताब से है, ठीक है। अब दूसरा जो सेक्शन आएगा वो सेक्शन बी रहेगा, जिसमें आपको छः क्वेश्चन दिए जाएंगे दो दो नंबर के, और बारह नंबर का ये सेक्शन रहेगा। अब इसमें जो है in which year Arya Samaj was founded and by whom, तो आर्य समाज की स्थापना किसने और कब की थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने करी थी 1875 में, ठीक है। Two main objective of Ghadar movement, ये जो गदर आंदोलन था इसके दो मुख्य उद्देश्य हमको बताने हैं। तो इसके दो मुख्य उद्देश्य थे, पहला था भारत की आज़ादी के लिए संघर्ष करना, लड़ाई करना। दूसरा था जो नए जवान युवक आ रहे हैं उनको क्रांतिकारी गतिविधियों में शामिल करना। तो ये था गदर आंदोलन, ठीक है। नेक्स्ट है डिफाइन सेंसस, ये तो आसान है, जनगणना को बताना है। जनगणना क्या होती है? तो ये एक निश्चित टाइम के दौरान में जो लो मतलब जनसंख्या की आधिकारिक गणना, यानी कि जैसे कह सकते हो कि कागज़ों के ऊपर गणना करनी है उनकी, हाँ इतने ये है इतने इस इलाके में, सबको गिन गिना जाता है, उसको हम जनगणना कहते हैं। ये दस साल में होती है एक बार, तो ये चीज़ हमको बतानी है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं what is bio reserve, give two example. Bio reserve क्या होते हैं? बायो रिजर्व वो एरियाज होते हैं, प्रोटेक्टेड एरियाज, जिनमें प्लांट और एनिमल्स दोनों की जो है स्पीसीज को जो है सिक्योर किया जाता है। अब ये जो है उदाहरण के तौर पे देखो, एग्जाम्पल भी देने, दो एग्जाम्पल, जैसे कि नंदा देवी, सुंदरवन, ये जैसे उदाहरण देखे होंगे ना आपने, वो ये इसी काम के लिए, बायो रिजर्व के लिए। What do you mean by code of conduct, ये हमारा उससे आ गया कोड ऑफ कंडक्ट, ये शायद पॉलिटिकल से। कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है? देखो क्या होता है ना, चुनाव के टाइम में जो है पार्टियां या फिर जो उम्मीदवार होते हैं, जो नेता वेता खड़े होते हैं इलेक्शन में, तो उनके द्वारा कुछ कायदे कानून होते हैं, उनके कुछ कायदे कानून होते हैं, उसको हम कहते हैं कोड ऑफ कंडक्ट, ठीक है। What is PDS, ये डेफिनेशन अच्छे से याद कर लेना। ये एक चीज़ बता देता हूँ, ये जो सैंपल पेपर्स आए हुए हैं ना अभी की बार वाले, बहुत प्यारे क्वेश्चन पेपर्स हैं, इनमें से क्वेश्चन आने के चांसेस है फाइनल एग्जाम में भी, तो इन सारे पेपरों को जरूर कर लेना, सारे सब्जेक्टों के, ठीक है। पीडीएस का, पीडीएस क्या होता है? पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। तो इसका जो है हमको बताना है कि ये क्या चीज़ होती है। देखो क्या होता है ना, जैसे गांव में है राशन पानी बंटता है ना, वो कोटा आता है, तो वो पीडीएस के थ्रू आता है। अब इससे आप आइडिया लगा सकते हो, यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन का काम करता है। यानी कि हिंदी में बताऊं तो भारतीय खाद्य निगम द्वारा अधिप्राप्त अनाज को सरकार विनियमित राशन दुकानों के माध्यम से समाज के गरीब वर्ग में वितरित करती है, उसको पीडीएस कहा जाता है, ठीक है।
ये इकोनॉमिक्स का था। अब उसके बाद में देखो मैं उनके क्वेश्चन के आंसर करा दिए, बड़े क्वेश्चन जो होंगे ना उनके आंसर मैं नहीं कराऊंगा, कहीं तुम सोचो उनके भी कराऊंगा। यहाँ पे जो है जो काम की चीज़ें हैं वो करा रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। बाकी के आप आंसर की डाउनलोड करके देख लेना। फिलहाल जो है ये देखते हैं सेक्शन सी। पहली बार हरियाणा बोर्ड ने इस टाइप के क्वेश्चन को इंट्रोड्यूस किया है स्टूडेंट्स के सामने और टीचर्स के सामने भी। ये है केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन। आठ नंबर के आएंगे आपके पेपर में अब की बार, और इनको समझ लो गलती नहीं होगी। देखो क्या करना है आपको, read the extract given below and answer the question, ठीक है। Citizens right in Saudi Arabia, Saudi Arab में जो है सिटीजन्स को कुछ अधिकार है। अब ये मत सोचना केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन अपने पास से बनाएंगे बोर्ड वाले या कुछ भी दे देंगे, ये आपकी पढ़ी हुई बुक में से ही पूछा जाएगा, ठीक है। ये आप ऐसा नहीं है अपनी मनमर्जी से कुछ भी पूछ लेंगे, आपकी बुक में से ही आएगा ये ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। जैसे यहाँ पे सिटीजन राइट दे रखे हैं सऊदी अरब में, ठीक है, ये राइट है। अब आपको क्या करना है आपको बताता हूँ, आपको ये पढ़ना है, पहले इंग्लिश में पढ़ लेना है। इंग्लिश में कुछ पल्ले पड़े कुछ ना पढ़े, क्योंकि सारे टाइप के स्टूडेंट होते हैं भाई, मैं मानता हूँ कुछ को इंग्लिश समझ आती है कुछ को हिंदी, तो जो भी है हिंदी में भी पढ़ लेना। पेपर दोनों मीडियम में आता है, हिंदी में भी इंग्लिश में भी, दोनों मीडियम का ये पूरा पहरा आपको पढ़ लेना है, ठीक है। उसको पढ़ने के बाद में आपको नीचे प्रश्न दिए जाएंगे और उन प्रश्नों में एक पाँच प्रश्न देंगे, हाँ चार प्रश्न, सॉरी चार प्रश्न देंगे, दो क्वेश्चन आएंगे अलग अलग इसके, तो इसमें से चार क्वेश्चन होंगे, इस पहरे में से आपको उनके आंसर प्राप्त करने हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो सऊदी अरब में किस प्रकार की सरकार है, तो वो कैसी है, राजशाही शासन वाली सरकार है। अब यहाँ पे कहीं ना कहीं हमको मिलेगा, ऊपर पढ़ेंगे तो, ठीक है। तो देखो एक बार मैं पढ़ के दिखा देता हूँ आपको ताकि थोड़ी दिक्कत ना हो। सऊदी अरब में नागरिक अधिकार, आइए अब सऊदी अरब का उदाहरण देखें और वह वहाँ की सरकार अपने नागरिकों को कितनी आज़ादी देती है, इस पर गौर करते हैं। जरा इन तथ्यों पर विचार करें। देश में एक वंश का शासन चलता है और राजा या शाह को चुनने या बदलने में लोगों की कोई भूमिका नहीं होती। अब ये जो है ना, ऐसे नहीं है कि आपको बोल बोल रहे हैं भाई आंसर बिल्कुल ऐसे जैसे अनसीन पैसेज होता है ना इंग्लिश के अंदर कि चलो मेरे में से आंसर ढूंढ के लाओ, वो काम नहीं है। यहाँ पे आपको इससे पढ़ने से पता लग जाना चाहिए कि ये जो बात कर रहे हैं वो कौन से शासन की बात कर रहे हैं। यहाँ पे लोगों को कोई अधिकार नहीं अपने राजा को चुनने का, यानी कि जो है वो अलग राजशाही शासन यहाँ पे चल रहा है, राजाओं टाइप का शासन है ना। उसके बाद में आगे पढ़ते हैं पॉइंटों को। शाही विधायिका और कार्यपालिका के लोगों का चुनाव करते हैं, जजों की नियुक्ति भी शाह करते हैं, शाह यानी जो राजा है उनका, ठीक है। और वे उनके फैसलों को पलट भी सकते हैं, उनकी मर्जी है जो उनका फैसला होगा फाइनल। जैसे यार ये समझ लो पहले के राजा लोग करते थे वैसा सा। लोग कोई राजनीतिक दल या संगठन नहीं बना सकते, मीडिया शाह की मर्जी के खिलाफ कोई, कोई खबर नहीं दे सकती, कोई धार्मिक आज़ादी नहीं है, सिर्फ मुसलमान ही यहाँ के नागरिक हो सकते हैं। यहाँ रहने वाले दूसरे धर्मों के लोग घर के अंदर ही अपने धर्म के अनुसार पूजा पाठ कर सकते हैं, बाहर नहीं अनुमति।
उनके सार्वजनिक या धार्मिक अनुष्ठानों पर रोक है। औरतों को वैधानिक रूप से मर्दों से कमतर का दर्जा मिला हुआ है, यानी कि उनको कम आंका जाता है और उन पर कई तरह की सार्वजनिक पाबंदियां भी लगी हुई हैं। ये बातें सिर्फ सऊदी अरब पर ही लागू नहीं होती, दुनिया के ऐसे बहुत सारे देश हैं जहां ऐसी स्थितियां आज भी मौजूद हैं। तो ये जो है हमने पढ़ लिया। अब इसके भी पे आपको समझ तो आ गया होगा ना क्या बात करी हमने, थोड़ी बहुत पढ़ने से एक बार पढ़ोगे एक ही बार में समझ आ जाता है, इतना मुश्किल नहीं होता। उसके बाद अब देखो सऊदी अरब में किस प्रकार की सरकार है। तो हमने पहले ही पॉइंट में पढ़ा था, यहाँ पे राजा और शाह को चुनने की अनुमति नहीं है, यानी कि राजशाही शासन यहाँ पे चल रहा है, मोनार्ची शासन चल रहा है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, सऊदी अरब का राज्य धर्म क्या है? अब हमको पता लग गया, यहाँ पे इस पॉइंट में बताया था हमको, कोई धार्मिक आज़ादी नहीं है, सिर्फ मुसलमान ही नागरिक हो सकते हैं, यानी कि उनका जो राज्य धर्म है वो कैसा है, मुसलमान या इस्लाम धर्म है उनका, ठीक है, राज्य धर्म जो है। सऊदी अरब में महिलाओं और पुरुषों, महिलाओं को पुरुषों के समान अधिकार प्राप्त है, हाँ या नहीं? तो नहीं, है ना, हमें पता लग गया वो पढ़ने से। मीडिया शाह की मर्जी के खिलाफ कोई खबर नहीं दे सकती। फिल इन द ब्लैंक, किस स्वतंत्रता की बात यहाँ की गई है? तो कैसी स्वतंत्रता वो? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, सांस्कृतिक अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, इनमें से कोई नहीं। देखो मीडिया की बात जब हम करें तो कैसी यह होती है वो? वो होती है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, freedom of speech and expression. तो वो मीडिया के पास वो राइट, वो फ्रीडम नहीं है, ठीक है। जो इंग्लिश में पढ़ रहे हैं ना वो थोड़े कंफ्यूज हो जाएंगे। देखो freedom of speech and expression, ठीक है, तो ये है उनके पास वो राइट नहीं है। देखो जि, जिनका जो भी मीडियम में समझ में आए, कुल मिला के आपको पहले इन पहरों को समझना है, हिंदी में समझ लो, इंग्लिश में समझ लो, जिसमें आपको समझ आए समझ लो, कोई नहीं टोक रहा तुमको, ठीक है। उसके बाद आंसर देने आपको इनमें से भी, इनमें से जिस मीडियम में पढ़ा होगा उसी में दे पाओगे आंसर तो आप, है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखना, पढ़ना है और इसके अंदर से क्वेश्चन मिलेंगे, दो तीन क्वेश्चन, दो क्वेश्चन तो एटलीस्ट आपको ऐसे ही मिल जाएंगे आराम से रखे हुए प्यार से, और आप आराम से सोल्व कर पाओगे। दो क्वेश्चन आपको थोड़े से लॉजिकल होंगे, यानी कि थोड़ा आपको सोचना पड़ेगा अपने दिमाग से। यहाँ पे डेफिनेशन दे दी जाएगी, उस डेफिनेशन का मतलब आपको पता लगाना पड़ेगा फिर। अब समझ में आ गया केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन कैसे होते हैं, लेकिन आपको समझना है, ठीक है ना। अच्छे से करोगे, अच्छे से डेफिनेशन वगैरह याद करी होंगे आपने, तो कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। थोड़ा दिमाग लगाने वाले सवाल है, ठीक है। अब यहाँ पे साकाल की एक कहानी दे रखी है। कहानी हम इंग्लिश में पढ़ना बिल्कुल पसंद नहीं करते, हम हिंदी में पढ़ना पसंद, पसंद करते हैं, उत्तर भले इंग्लिश में मांग लो हमसे। चलो देखते हैं, इस कहानी को देखते हैं। देखो ये क्वेश्चन करा रहा हूँ, अच्छे से समझ लो। दूसरा क्वेश्चन है ये अभी चार नंबर का इसमें से आएगा, इसको पढ़ते हैं और इसके भी उत्तर देने की कोशिश करते हैं। दो मित्र विलास और सकल, दो भाई दोस्त है, एक का नाम है विलास, एक का नाम है सकल, ठीक है।
एक ही गांव सेमापुर में रहते थे। सकल की आयु बारह वर्ष थी। उसकी माँ शीला घर का कामकाज देखती थी। उसके पिता बूटा चौधरी खेत में काम करते थे। सकल घर में कामकाज में अपनी माँ की मदद करता। वह अपने छोटे भाई जीतू और बहन सीतू की भी देखभाल करता था। बड़े अजीब अजीब नाम रख रखे यार। उसके चाचा श्याम ने मैट्रिक, यानी मैट्रिक होती है दसवीं की, ठीक है, की परीक्षा पास की थी, लेकिन वह घर में बेकार बैठा था क्योंकि उसे कोई नौकरी नहीं मिली। बूटा और शीला चाहते थे कि उनका बेटा सकल पढ़े लिखे। वे उस गांव के स्कूल में नाम लिखने के लिए जोर देते हैं, जिसमें उसने शीघ्र प्रवेश पा लिया। उसने पढ़ना शुरू किया और उच्चतर माध्यमिक की परीक्षा पास कर ली, हायर सेकेंडरी यानी बारहवीं की परीक्षा, ठीक है। उसके पिता ने उसे अपनी पढ़ाई पूरी जारी रखने के लिए राजी कर लिया। उन्होंने सकल के लिए कंप्यूटर के व्यावसायिक कोर्स में अध्ययन के लिए कर्ज लिया। सकल प्रतिभाशाली था और आरंभ से ही पढ़ाई में रुचि थी। उसने बड़े लगन और उत्साह से अपना कोर्स को पूरा किया, कंप्यूटर कोर्स जो ज्वाइन करा था। कुछ समय के पश्चात उसे एक प्राइवेट फर्म में नौकरी भी मिल गई। उसने एक नए प्रकार के सॉफ्टवेयर को डिजाइन किया। मजाक बना रखा है इन्होंने तो। चलो आगे बढ़ते हैं। इस सॉफ्टवेयर से फर्म को अपनी बिक्री बढ़ने में सहायता मिली। उसके बॉस ने उसकी सेवाओं से प्रसन्न होकर उसे पदोन्नति दी, यानी कि तरक्की करवा दी उसकी, ठीक है। अब समझ में आ गया, एक बंदा था जिसने ऐसे ऐसे तरक्की कर ली, जो कि थोड़ा इम्पॉसिबल सा लग रहा है। चलो कोई ना, फिर भी मान लेते हैं। अब यहाँ पे प्रश्नों के उत्तर देने हैं। सकल की माता जी का क्या व्यवसाय था, ठीक है, तो उसकी माता का क्या व्यवसाय था, इन्होंने क्या बताया। देखो अगर आप ध्यान दोगे यहाँ पे माता के बारे में, उसकी माँ शीला घर का काम देखती थी, है ना, बताया हुआ है। लेकिन अब देखते हैं ऑप्शन, घर का काम को क्या कहते हैं, गृहिणी, ठीक है। ऐसे थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा, लेकिन मुश्किल नहीं है, डरोगे तो क्या करोगे। दूसरा क्वेश्चन, सकल के चाचा श्याम बेरोजगार थे। देखते हैं बेरोजगार थे या नहीं थे, ठीक है। चचा को देखते हैं, चाचा चाचा कहाँ है भाई चाचा। उसके चाचा श्याम ने मैट्रिक की परीक्षा पास की, लेकिन घर में बेकार बैठा था क्योंकि नौकरी नहीं मिली थी। समझ गए, यानी कि वो बेरोजगार ही बैठे थे, सही बात है भाई। सकल के पिताजी ने कर्ज क्यों लिया, तो क्यों लिया था कर्ज, कर्ज लिया देखते हैं, कर्ज लिया देखते हैं, ढूंढते हैं इसमें। देखो आपको सिर्फ अपने सवालों का जवाब यहीं पे मिलेगा, एक बार देख लो बस, वापस पढ़ लो, टाइम बहुत होता है। देखो उसके, उसने सकल के लिए कंप्यूटर के व्यावसायिक कोर्स में अध्ययन के लिए कर्ज लिया, वही लिखना बस, आपने कुछ ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना कि उसके पिता ने जो है सकल के कम-, लिए कंप्यूटर कोर्स में अध्ययन के लिए कर्ज लिया, क्यों लिया था, तो ये आंसर यहाँ से यहाँ तक का हमको देना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अ, सकल को पदोन्नति क्यों मिली, क्यों मिली थी, क्योंकि उसने एक सॉफ्टवेयर बना दिया था जो कि फेंक रहे थे लोग, है ना। अ, तो क्या लिखना है हमको, क्योंकि उसने एक नए प्रकार के सॉफ्टवेयर को डिज़ाइन भी किया, डिज़ाइन किया और इस सॉफ्टवेयर से फर्म को अपनी बिक्री बढ़ाने में सहायता मिली और इसी वजह से उसको पदोन्नति प्राप्त हुई। तो इस तरीके से आपको लिखनी है, सहायता मिली तक भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, फिर भी आपको एक ही नंबर पूरा मिलेगा, ठीक है ना। एक एक नंबर का एक एक क्वेश्चन है। अब तो समझ आ गया होगा कैसे करने हैं। दो क्वेश्चन मैंने करके दिखा दिए। ये वाला शायद मेरे को ऐसा लगा जैसे इकोनॉमिक्स से था, ये आपसे जो है ना ऐसा नहीं है, कंफर्म नहीं है ये कि आपकी बुक में से ही देंगे, लेकिन चांसेस है बुक में से दे सकते हैं, ज़्यादा चांसेस यही रहेंगे। लेकिन अगर नहीं भी देते हैं तो डरना नहीं है क्वेश्चन से। आठ नंबर के क्वेश्चन है और इसमें आठ नंबर में से आप आठ के आठ ला सकते हो, कोई दिमाग खराब करने वाले सवाल नहीं है, अनसीन पैसेज टाइप से के ही हैं, थोड़ा सा आपको समझना है और अलर्ट होकर पढ़ना है, समझदारी से समझ के और आंसर देने हैं, बस कुछ मुश्किल नहीं है, ठीक है। अब ये आप आराम से कर लोगे और अब की बार पहली बार इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, इसीलिए मैंने दोनों क्वेश्चन आपको करके दिखाए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि कैसे करना है अटेम्प्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वो आएगा सेक्शन डी, इसमें आएंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है। ये थोड़े से बड़े बड़े उत्तर आए इनके, तो इनको जो है आप आंसर की मैं बता दूंगा कहाँ से डाउनलोड होगी, वहाँ से इनकी आंसर की के थ्रू इनको कर लेना, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है, उसके बाद एक सेक्शन आएगा बड़े क्वेश्चन का, एसे टाइप क्वेश्चंस का, जिसमें आपको ऑप्शंस दिए जाएंगे, ठीक है। ऑप्शन देखो, जैसे ये वाला है, इसका ऑप्शन में ये कर लो, ये या ये कर लो, और ये या ये कर लो, मतलब ऑप्शन अब की बार पीछे मैं एक मस्त चीज़ बताता हूँ तुमको, पहले के जो पेपर होते थे ना, पहले के मतलब आज अभी से पहले के जो पेपर, प्रीवियस ईयर पेपर जो हुए हैं, उनमें ऑप्शन बहुत कम थे। अब की बार ऑप्शन बहुत बढ़ा दिए। लॉन्ग क्वेश्चन में पहले ऑप्शन देते ही नहीं थे हिस्ट्री और पॉलिटिकल के अलावा बाकी सब्जेक्टों में। अब की बार हर एक सब्जेक्ट में आपको ऑप्शन दिए जा रहे हैं, जो कि मेरे को बहुत पर्सनली बहुत पसंद आई ये चीज़। लास्ट में देखते हैं मैप वर्क। मैप वर्क आएगा पाँच नंबर का, पहले ज़्यादा आता था, घटा दिया उन्होंने, कोई बात नहीं, क्या कर सकते हैं भाई, है ना। मैप कैसा आएगा देखो, मैप में आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे, ये पहले टेंथ वालों के दिए जाते थे, टेंथ वालों को भी देंगे, लेकिन नाइन्थ वालों को भी ये ऐसे ही क्वेश्चन दिए जाएंगे। अब इसमें क्या करना है, देखो मैप दिखाता हूँ। City where home rule league was founded in India, उस शहर का नाम बताना है जिसमें होम रूल लीग की स्थापना हुई थी। तो वो कौन सी जगह है, वो है मद्रास, चेन्नई में। तो देखो ये ऐसे सिंगल क्वेश्चन है, वन मार्क्स का सिंपल क्वेश्चन है। अब आपको क्या करना है, पहले तो आपको आंसर पता करना है इसका, उसके बाद में चेन्नई या मद्रास जो है उसको मैप के ऊपर भरना है। आपको भारत का मैप दिया जाएगा और उसी मैप में से आपको भरना है। Princely state of Hyderabad, Hyderabad की रियासत बतानी है, तो वो तो हैदराबाद हैदराबाद में ही होता है, तो वो कहीं जाएगा नहीं, तो हैदराबाद को मार्क आउट करना है, ठीक है।
बाकी जो है मैप वर्क वगैरह की वीडियो मैं आपके लिए बना दूंगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। अब वैसे ही जो है यहाँ पे जियोग्राफी या भूगोल से जो है मैप आएगा तीन नंबर का, जिसमें नीलगिरी की पहाड़ियाँ पूछ ली हमसे, चिल्का झील पूछ ली, ये काफ़ी बार आ चुके एग्जाम में। भारत में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है तो वो हमसे पूछ लिया। ये सिंपल से क्वेश्चन नहीं है, अगर आप देखोगे कुछ क्वेश्चन लॉजिकल हैं, आपने अगर वन मार्क्स के सिंपल क्वेश्चंस करे होंगे, यानी कि छोटे क्वेश्चन पढ़ लेना, छोटे छोटे क्वेश्चन एमसीक्यू या कहीं से, उनको ये क्वेश्चन को मैप में कन्वर्ट करते हैं और उसके बाद में आपको मैप में भरने के लिए बोलते हैं। कहीं तुम सोचो कि सीधा सीधा मैप आएगा कि भाई दिल्ली हरियाणा चंडीगढ़ भर दो, ऐसा मैप नहीं आता। मैप आपका ऐसा आएगा जिसके अंदर आपको पहले क्वेश्चन को सोल्व करना है। हाँ कुछ मैप देखो जैसे ये है, ये आसान है, ये सीधे सीधे पूछ रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर केसेज में आपको ऐसे वाले मैप मिल सकते हैं, तो डरना नहीं है, तैयारी थोड़ी मैप की अच्छे से करनी है, नहीं तो आपके पाँच नंबर रिस्क पे आ जाएंगे, ठीक है। और तो इसको कर लेना। बाकी मैं आपके लिए जो है मैप की वीडियो बना दूंगा, इंपॉर्टेंट मैप लोकेशन भूगोल की भी और इतिहास की भी, ठीक है, हिस्ट्री दोनों मीडियम में। अब जो है उस वीडियो को देख लेना, उस वीडियो से आपके लगभग सारे मैप आप कवर कर पाओगे। तो उस वीडियो को मैं बनाने में थोड़ा टाइम लगेगा, बट आपको एग्जाम से पहले प्रोवाइड करा दी जाएगी वीडियो। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब देखते हैं यहाँ पे पेपर हमारा हो चुका है ख़त्म। तो इस प्रकार का पेपर आएगा, जिसमें अब की बार नया क्या है, एक तो सारों में भसड़ मचा दी है, दूसरा केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन हमको दे रहे हैं, और मैप में भी कुछ चेंजेस किए गए हैं, ठीक है। तो ये चेंजेस हमें देखने को मिले। अब देखते हैं ये जो पेपर वगैरह है ये कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। आपको जाना है गूगल पे और लिखना है नाम C C L chapter dot com या सी सी एल चैप्टर लिख लेना, ऊपर ही वेबसाइट आ जाएगी, उसको खोल लेना। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में चले जाना, आपको सिलेबस देखना है, सिलेबस यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। क्वेश्चन पेपर चाहिए तो old question paper, old question paper मिलेंगे, मतलब पिछले सालों के पेपर, ठीक है। नाइन्थ क्लास के यहाँ से मिल जाएंगे। मॉडल पेपर में जाना है आपको अगर ये वाला पेपर डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको बोर्ड चूज करना है, हरियाणा बोर्ड, ना क्लास है आपकी नाइन्थ, नाइन्थ चूज कर लेनी है। और उसके बाद आपको सारे सब्जेक्टों के मॉडल पेपर विद आंसर की। फिलहाल हम सोशल साइंस कर रहे हैं ना, इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे पेपर डाउनलोड हो जाएगा। आंसर की के लिए इस पे क्लिक कर लेना, आंसर की ये पीडीएफ में दे रखे दोनों चीज़ें, तो ऐसे आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है ना, समझ में आ गया। और एक चीज़ ध्यान रखना, कुछ स्टूडेंट जो है इस वेबसाइट पे आके पता नहीं कहाँ कहाँ क्लिक मारते रहते हैं, जिन पे भी आपको ऑरेंज कलर मिले, ठीक है, वो लिंक ही एक्टिव है, बाकी लिंक्स एक्टिव नहीं है। जैसे ये ब्लैक कलर में यहाँ पे क्लिक करोगे कुछ नहीं आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे ही क्लिक मारते रहते हैं और फिर बोलते हैं सर कुछ खुल नहीं रहा। <laughs> तो जैसे यहाँ पे देखो ऐसा आएगा, अगर आप ब्लैंक पे क्लिक करोगे C C L chapter dot com alert लिखा हुआ, लेकिन अगर आप सही लिंक पे क्लिक करोगे सोशल साइंस पे हो गया, तो वहाँ पर आपका जो है यहाँ पे सीधा जो है डाउन सोशल साइंस पे जाओगे जैसे, तो ये आपका पेपर ऐसे खुल जाएगा, ठीक है। यही पेपर तो कराया मैंने आपको।
देखो ये मिस टाइप थी यहाँ पे, ये एरर है, मिस टाइपिंग एरर है थोड़ी सी, कोई बात नहीं, चलता है इतना, ठीक है। पिछले सालों के सैंपल पेपर्स वगैरह भी अवेलेबल नहीं थे ना, बोर्ड की साइड से दिए ही नहीं बोर्ड ने, पहली बार दिए हैं और पहली बार में ही मिस्टेक करने लग गए। चलो कोई ना, चलता है इतना तो, है ना। आई होप समझ में आ गया होगा कैसे करना है डाउनलोड वगैरह, और बाकी ज़रूरी वाले लिंक जो है आपके वीडियोज़ वगैरह के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।